देश में आज का दिन काफी अहम है। आज 8 दिसंबर है और 8 दिसंबर को नए कृषि कानून के खिलाफ किसान संगठनों ने देशव्यापी भारत बंद बुलाया है। किसानों के इस बंद को देखते हुए दिल्ली, महाराष्ट्र सहित कई राज्यों में सुरक्षा व्यवस्था काफी कड़ी कर दी गई है। भारत बंद को कांग्रेस सहित विपक्षी दल ने अपना समर्थन दिया है। विपक्ष की ओर से समर्थन दिए जाने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने विपक्ष पर तीखा हमला बोला। वहीं सोमवार शाम हरियाणा के कुछ किसान संगठनों ने केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर से मुलाकात की। एक किसान संगठन ने कहा कि प्रदर्शन कर रहे किसानों को गुमराह किया जा रहा है। वैसे तो पंद्रह संगठनों सहित ऑटो ई रिक्शा संगठनों ने भी समर्थन दिया था, लेकिन आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि पूरी तरह से ऑटो रिक्शा, बस, तमाम ट्रांसपोर्ट की गाड़ियां सड़कों पर सुचारू रूप से चल रही है। दुकानदारों ने भी अपनी अपनी दुकानें खोल रखी है। बंद जैसा नजारा यहाँ देखने को ही नहीं मिल रहा। यह नजारा है दिल्ली के हजरत निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन और मेट्रो स्टेशन व आनंद विहार की ओर जाने वाले सड़कों पर आवाजाही रोजाना की तरह चालू है। इसमें किसी प्रकार का विरोध या बंद जैसी स्थिति नहीं है। हमारे चैनल INBCN के साथ सीधे हमारे संवाददाता ब्रजेश कुमार के साथ ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट देखिए।